संस्क्रत भाषा शिक्षन में आपका स्वागत है पूर पाठ में हमने यत तत शब्दों के बारे में जानकारी प्राप्त किया इस पाठ में हम और भी कई नए शब्दों के बारे में अभ्यास करेंगे नमो नमा संस्क्रत भाषा शिक्षने भावतां सर्वेश्यां हाज़गं स्वागत है पूर्मतन पाठे वयं यत तत यह सह या सा इति विशयं यादवत इदाने वयं नोतना अम्शस्या अभ्यासं पुर्मा यत्यपी ममा पिपासा अस्ती तथा पि अहम जलम न पिवावी यत्यपी ममा पुभुक्षा अस्ती तथा पि अहम जलम न तादामी यत्यपी धनव अस्ती तथा पि अहम जलम यत्यपी लेखनी अस्ती तथा पि अहम न लिखामी यत्यपी कुष्पा अस्ती तथा पि अहम न भराम अहम वाक्य वयम पदाम भवत दहा यत्यपी तथा पि योजईत्वा पदत। यत्यपी धनव अस्ती तथा पि अहम न दरोती विनामह अस्ती विध्यायों गच्छती वदन्तों यत्यपी विनामह अस्ती तथा पि दिद्यायों गच्छती वदन्तों परीक्षा अस्ती न पठती यत्यपी परीक्षा अस्ती तथा पि न पठती विध्युत अस्ती व्यजनम न भ्रमती विध्यपी विध्युत अस्ती तथा पि दिद्यायों न प्रमती सहा निर्धनह दानम करोती विध्यपी सहा निर्धनह तथा पि दानम करोती समयह नास्ती आगच्छामी विध्यपी समयह नास्ती तथा पि आगच्छामी सा बुद्धिमती परीक्षाया अनुतिर्णा यद्यपी सा मुद्धिमती ततापी परिक्षाया अनुधिर्णा इदानी भवन्तहा यद्यपी ततापी एतयोंगो उपयोगं कृत्वा पाग्याने बदन्द। यद्यपी शिरोवेदयना हस्ती ततापी पतामी यद्यपी भवति पुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् अध्यापी ममसमीडे पुस्टकन नास्थी अहम पटाली अध्यापी सहा अधिकम पटती तथा आपी स्मरने नास्थी अहम पटती यद्यपी अहम शालाम नगच्चामी तता पी अहम पाठम नानामी तता पी नावधामी यद्यपी अहम उत्तरं जालामी तता पी नावधामी यद्यपी अहम नावधामी तता पी परिक्षन लिखामी यद्यपी कारेक्रमह अस्ती तता पी अहम नावधामी तता पी अहम नावधामी तता पी नावधामी एकम पेश्बं अस्ती खरल अ कम खरल अस्ती पुस्ततं आएकम फुस्ततं अस्ती घ्रल अ कम असित दंडः एकह दंडः अस्ती आसंडः एकह आसंडः अस्ती स्यूतः एकह स्यूतः अस्ती चमसः एकह चमसः अस्ती लेखनी एका लेखनी अस्ती अंकनी एका अंकनी अस्ती पत्रिका एकह पत्रिका अस्ती मापिका एकह मापिका अस्ती कूपी एका कूपी अस्ती एकव पुस्तगम एकह पुरुषह एका महिला पुरतह नपुसगा इंग शब्दह अस्ती एकं पुल्लिंग शब्दह अस्ती एकह द्रींग शब्दह अस्ती एका इसी एवा प्रकारेना प्रयोगं कुर्मा थलं एकं फलं एकं फलं एकह ग्रन्थः एकह ग्रन्थः पत्रिका एका पत्रिका इतानी अहां शब्दार्वदा धवन तहा एकं एकह एका एतेशो उचीता प्रोपं यजे उत्पीथिका ग्रन्थः एकह ग्रन्थः ब्रक्षः एकह ब्रक्षः मन्दिरं एकं मन्दिरं कंकणं गंडः एकह गंडः मार्गह लेखनी एकह लेखनी अंकनी एकह अंकनी दंतकूर्चः एकह दंतकूर्चः सुधा थंडः एकह सुधा थंडः एकं एकं पुष्पं अस्ती एकं पुष्टगं अस्ती एकह एकह गंडः अस्ती एकह चमसह एकह एकह अंकनी अस्ती एका पत्रिगा ठयत एकह ठलम पुष्टगदवय अस्ती भेनकतवय अस्ती चमसः एकह चमसः अस्ती चमसः द्वयं अस्ती चशकत द्वयं अस्ती सुधा खंडर द्वयं अस्ती अंकनी एका अंकनी अस्ती अंकनी द्वयं अस्ती मार्विका द्वयं अस्ती पत्रिका द्वयं अस्ती द्वयं ग्रंधः ग्रंधः द्वयम अस्ती, कोशः गोशः द्वयम अस्ती, पत्रिका पत्रिका द्वयम अस्ती, लेखनी लेखनी द्वयम अस्ती, थायं थालत द्वयं अस्ति मंदिरं मंदिरत द्वयं अस्ति इदावीं अहं काणचन चित्त्राई दश्या अत्र किंकिं द्वयं अस्ति लेखनी द्वयं अस्ति मनिला द्वयं अस्ति कन्दुकाः द्वयाम च्टखाः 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 द्वयाम किन्हिता द्वयम अस्ति, कम्कन द्वयम अस्ति, माला द्वयम अस्ति, संगनगम Intro इदानिम् हमंतहा द्वयम इध्यस्या उपयोलं गृत्वा वाक्यम वदन पाद द्वयम अस्ती हस्ता द्वयम अस्ती ममा समीपे लेखेनी द्वयम अस्ती करना द्वयम अस्ती करना द्वयम अस्ती करना द्वयम अस्ती ममा समीपे पुस्तकर द्वयम अस्ती ममा समीपे फला द्वयम अस्ती एतस्याह मुके दंतर द्वयम अस्ती ममा अरुजा द्वयम अस्ती ममा अरुजा द्वयम अस्ती अब आप लोग एक दिश्य देखेंगे जिसमें इनका प्रयोग किया गया है कि मंपड़ातो बोह। कि मर्थम बोह। या चनम करोते। अहम निर्धनह मम समीपे कि मंपड़ाती। सत्यवा। सत्यवा। यतहा भवतह समीपे एकम रूप्य कम उपिनास्ति सत्यमेव परन्तु भवतह पादध्वयम अस्ति खलो आम पादध्वयम अस्ति एवम करोतु भवतह पादध्वयम मख्यम ददातु आम अहम दशे सहसर रूप्य काणि ददामी ना ददामी भोह एकम पादम ददातु, अहम दशे सासर रूपे कानी ददामी सरुवथा ना ददामी बवतहा हस्तत दोयम अस्तिखलो तदपी ना ददामी हस्तत दोयम ददातु, अहम विमुशती सासर रूपे कानी ददामी गच्चतु बोह, ना ददामी तरही एकम हस्तम ददातो अहम विम्षती सहसर रूपय कानी ददामी सरुवथा ना ददामी भवत अहा नेत्रद्वयम अस्तिखलो एकम नेत्रम मख्यम ददातो अहम पंचाशत सहसर रूपय कानी ददामी पंचाशत सहस्र रूपय काणिकिम लक्ष रूपय काणि ददाती चेदपे न ददामी तत्तु अमूल्यम सत्यवा आमधो हो शरीरस्य एकईकम अंगम तावत अमूल्यम तदेव पृच्छति किला की द्रिशह मूर्खाहा भवान मित्रा तदा भवानेम उप्तवान खलो अहम निर्धन अहा इते परंतो भवत अहा अनेक लक्ष मूल्य युतम शरीरम अस्ति प्रतमं तस्य महत्वम जानातो सत्यम इदानीम अहम ज्ञातवान अहम निर्धन अहा नासमे अहम शरीमान असमे इताफ परं कस्यापी पुरताह अहम याचनाम ना करिश्यामी साधो वित्रा साधो अहो जान फुगी कथम लेतावंती पुस्तकानी अहम ग्रंथालेम गतवति आसम ततहा बहुनी पुस्तकानी अनीतवति की दुश्या पुस्तकानी तानी एकम महा काव्यम नाटक द्वयम पद्यकाव्य द्वयम चा आनीतवति नाटका द्वयम कस्या नाटका द्वयम अपी कालिदा सस्य एव एवम वा अहम भा सस्य नाटका द्वयम पटितवती कालिदा सस्य एकम एव पटितवती तरही एवम करतो अहम भवती एत नाटका द्वयम अपी दिन द्वयम ददाने भवती अपी पठतो बहु समीची नम मम्म समेपे पत्र का द्वयम अस्थे यदि भवती चती तरही भवत्यय विददाँमे मास्तु बहु परिक्शायाहनिमित्तम मासत द्वयमेव अस्थे दावता बहु पञँड़न्यम स्थे पस्तु तथेईव करोदु तगनंतरमेव पठतु धन्यवादाह स्वागतु एकम महाकाव्यम नाटकत द्वयम एकम पादम ददातु भवताहा नेत्रद्वयम अस्ते खलो वयत इदानी एकम सुभावितां शुणवाँ यस्तु संचरते देशान यस्तु सेवेत पंडिता तस्य विस्तारिता बुद्धि तैल बिंदुरिवां भसी यस्तु संचरते देशान यस्तु सेवेत पंडितान तस्य विस्तारिता बुद्धि तैल बिंदुरिवां भसी सुभाविता अर्थि ये है जो वेक्ति देशाटन करता है तथा जो पंडितों ज्ञानियों की सेवा करता है तथा उनका सानिध्य रखता है उस वेक्ति का ज्ञान अपने आप पर जाता है वह उसी प्रकार ज्ञानी बन जाता है जिस प्रकार तेल बिंदु के पानी में गिरने से वह पूरे पानी में फेल जाता है एकस्मिन दिने गुरुहु शिश्य ही सहा नौकया नद्याह अन्यतीरं पस्तितवन नद्याम गमन समये पुरतह अन्या नौका आगच्छन्ती आसीत तस्याम नौकयाम बहवः जनाह आसन यदा ते पश्यंतह आसन तदा एवसा नौका नदीस्थाम कांचित महतीम शिलाम घट्टैत्वा भग्ना भवत नौकयाम स्तिताह जनाह नद्याम पतित्वा मरणं प्राप्तवन्त तद द्रिष्ट्वा गुरुहु शिष्यान उक्तवान पश्यंतु नौकयाम कोपी एकह दुष्टह आसीत तस्य कारण तह निरपराधिनह अन्ये सर्वे मरणं प्राप्तवन्त अतहेव वदंती एकह पापानी कुरुते अन्ये फलं अनुभवंती तद शिष्याह तद नांगी कुरुंती एकह वदती गुरो एकह पापानी कुरुते अन्ये फलं अनुभवंती एतद अन्यायम खलु गुरुहु तद किमपी उत्तरं न वदती मन्दअहा संकृत्वा मौनम् ति Heroри ते नद्याहा अंयतीरम प्राप्तवंतः नदीतीरे गमन समये एक आहा शंखाह दृष्यते शिष्याः एकाह शंखंग्रहीत्वा इतस्ततः भ्रामयती शंखस्या अंत्था बख्व्याहा पिपीलिकाहा आसन तासो एका पिपीलिका शिष्यस्य हस्तम अदशत तदा अतीव कृध्धह शिष्यह तम शंकं नद्यां क्षित्तवान पिपीलिका हा सर्वाह मरणं प्राप्तवत्य तद्रिष्ट्वा गुरुहुवदती पश्यंतु एका पिपीलिका भवताम मित्रस्य हस्तम अधशत किन्टु तस्याह कारणताह सर्वाह पिपीलिकाह मरणं प्राप्टवत्याह अतायव वदंती एकाह पापानी कुरुते तस्य फलं सरवेपी अनुभवंती इती अब ये पाठ समाथ होता है अगले पाठ में फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद अब ये बाठ समाथ लेड़गा अब रात समाथ ओर मिले बाठ येड़गा रात समाथ अब बनाद समाथा विए भीवाद अब ये पाठ सक लाठ में लेड़ख वह रात समाथ कर दो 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 कर दो